Good morning student, today we will start our chapter number six, bird world. तो स्टार्ट करते हैं बर्ड वर्ल्ड। बर्ड मतलब पक्षी और वर्ल्ड मतलब संसार। तो पक्षियों के संसार के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Birds are mainly characterized by feathers and beak and a beak with no teeth. Again, birds are mainly characterized by feathers and a beak with no teeth. तो बर्ड्स मतलब पक्षी, आर मेनली मुख्य रूप से, कैरेक्टराइज मतलब विभक्त किए जाते हैं, बाय फीदर्स, फीदर्स मतलब पंखों के, एंड और ए बीक मतलब चोंच, विद नो टीथ बिना दांतों के। तो पक्षियों को पंखों और चोंच जिसमें जो बिना दांतों के होती है उसके द्वारा विभक्त किया जाता है। Birds give nature a beautiful meaning. Again, birds give nature a beautiful meaning. तो बर्ड्स मतलब पक्षी, गिव मतलब देते हैं, नेचर मतलब प्रकृति को, ए ब्यूटीफुल सुंदर, मीनिंग मतलब अर्थ। तो पक्षी प्रकृति को सुंदर अर्थ देते हैं। Recognize the following birds with pictures and given clues. Again, recognize the following birds with pictures and given clues. तो रिकॉग्नाइज मतलब पहचानिए, द फॉलोइंग बर्ड्स दिए गए पक्षियों को, विद पिक्चर्स चित्रों के द्वारा, एंड और गिवन क्लूज दिए गए संकेतों के द्वारा। तो दिए गए पक्षियों को चित्रों और दिए गए क्लूज संकेतों के द्वारा पहचानिए। आपको यहाँ पर चित्र में पक्षी दे रखे हैं, पक्षियों के चित्र दिए हुए हैं और यहाँ पर उनके रिलेटेड क्लूज दे रखे हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इनको पहचानना है। और ये जो हेल्पिंग हैंड दिया गया है यहाँ पर, इनके आगे ए बी सी डी लिखा हुआ है। तो जैसे मान लो स्पैरो है तो स्पैरो के आगे ए है, तो जहाँ पर भी स्पैरो आएगा तो उस ब्लैंक स्पेस में आप क्या कर दोगे, इस गोले में क्या भर दोगे, ए लिख दोगे। जैसे पहला हम देखते हैं, this bird is found in nearly every human based areas. Again, this bird is found in nearly every human based areas. This bird यह पक्षी, इज फाउंड पाया जाता है, नियरली प्राय, एवरी प्रत्येक, ह्यूमन बेस्ड एरियाज मानव आधारित क्षेत्रों में। तो यह पक्षी सामान्यतः मानव आधारित क्षेत्रों में पाया जाता है। तो आपने इस चित्र में जो पक्षी है उसको देखा होगा, जो कि जहाँ पर भी मनुष्य रहते हैं वहां पर ये पाया जाता है। इसे हम बोलते हैं चिड़िया या फिर स्पैरो, इंग्लिश में बोलेंगे स्पैरो। तो हेल्पिंग हैंड में स्पैरो के आगे दिए गए ए, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, ए लिख देंगे इस बॉक्स में। नेक्स्ट है the beautiful dancing bird is our national symbol. Again, the beautiful dancing bird is our national symbol. The beautiful मतलब सुंदर, डांसिंग मतलब नाचने वाले, बर्ड मतलब पक्षी, इज अवर हमारा, नेशनल मतलब राष्ट्रीय, सिंबल मतलब प्रतीक है। तो सुंदर नाचने वाला पक्षी जो कि हमारा राष्ट्रीय प्रतीक है। इसे हम क्या बोलते हैं? ये चित्र में देखो आप क्या बोलते हैं इसे, इसे बोलते हैं मोर, और मोर को इंग्लिश में बोलते हैं पिकॉक। तो यहाँ पर देखते हैं पिकॉक कहाँ पे दिया गया है, यहाँ पर पिकॉक के आगे दिया गया है ई, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ई लिख देंगे। नेक्स्ट है the symbol of Antarctica, this bird is the strongest and deepest diver. Again the symbol of Antarctica, symbol मतलब प्रतीक, अंटार्कटिका का, तो अंटार्कटिका का प्रतीक। This bird is the strongest and deepest diver, this मतलब यह है, बर्ड मतलब पक्षी, इज द स्ट्रॉन्गेस्ट मतलब सबसे मजबूत, एंड द डीपेस्ट, डीपेस्ट मतलब सबसे गहरा, डाइवर मतलब गोताखोर। तो यह पक्षी सबसे मजबूत और सबसे गहराई में जाने वाला गोताखोर है। तो इसे क्या बोलते हैं हम, चित्र देखिए, इसे बोलते हैं हम पेंगुइन। पेंगुइन कहाँ पर दिया गया है, हेल्पिंग हैंड में, इस जगह पर, और इसके आगे लिखा हुआ है जी, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, जी लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारा fourth, with strong curved beak this pet bird is a beautiful talking companion. Again with strong curved beak this pet bird is a beautiful talking companion. With मतलब साथ, स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत, कर्व्ड मतलब मुड़ी हुई, बीक मतलब चोंच के। दिस पेट बर्ड, यह पालतू पक्षी, इज ए ब्यूटीफुल एक सुंदर, टॉकिंग मतलब बोलने वाला, कंपेनियन मतलब साथी है। तो मुड़ी हुई चोंच के साथ यह प-, पालतू पक्षी एक सुंदर बोलने वाला साथी है। इसे हम क्या बोलते हैं, चित्र देखिए, इसे हम बोलते हैं तोता। तोते को हम बोलते हैं इंग्लिश में पैरट। पैरट के आगे लिखा हुआ है डी, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, डी। नेक्स्ट है fifth, this bird can not fly but can run very fast. Again this bird can not fly but can run very fast. This bird मतलब यह पक्षी, कैन नॉट फ्लाई नहीं उड़ सकता है, बट लेकिन कैन रन भाग सकता है, वेरी फास्ट बहुत तेज। तो क्या हुआ, यह पक्षी उड़ नहीं सकता है लेकिन बहुत तेज भाग सकता है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, चित्र देखिए, इसे हम बोलते हैं शतुरमुर्ग मतलब ऑस्ट्रिच। तो ऑस्ट्रिच के आगे लिखा हुआ है बी, तो हम यहाँ पे क्या भर देंगे, बी भर देंगे। नेक्स्ट है हमारा an intelligent bird sleeps during the day. Again an intelligent bird sleeps during the day. An intelligent मतलब बुद्धिमान, बर्ड मतलब पक्षी, स्लीप्स मतलब सोता है, ड्यूरिंग द डे दिन के दौरान। तो एक बुद्धिमान पक्षी जो कि दिन के दौरान सोता है। और ये चित्र में आपने देखा होगा बड़ी बड़ी आंखें किसकी होती हैं, उल्लू की। उल्लू को हम बोलते हैं आउल। आउल के आगे लिखा हुआ है एफ, तो हम यहाँ पे क्या भर देंगे, एफ। नेक्स्ट है the symbol of New Zealand.
This bird's nostril is on the tip of its long beak. Again the symbol of New Zealand. तो न्यूजीलैंड का प्रतीक this bird's nostril is on the tip of its long beak. तो दिस बर्ड, इस पक्षी के नॉस्ट्रिल मतलब नथुने, जो नाक के छेद होते हैं, इज ऑन द टिप अंत में, ऑन इट्स लॉन्ग बीक, इसकी लंबी चोंच के। तो इस पक्षी के जो नाक के छिद्र होते हैं वो क्या होते हैं, इसकी लंबी चोंच के एंड में होते हैं। इस पक्षी को हम क्या बोलते हैं, न्यूजीलैंड का जो सिंबल है वो है कीवी। तो इसमें हम क्या देखें, कीवी कहाँ पे लिखा हुआ है, सी पर। तो यहाँ पर हम क्या भर देंगे, सी। अब एक फैक्ट दिया गया, डू यू नो, क्या आप जानते हैं, golden eagles nest can be bigger than some cars. Again golden eagles nest can be bigger than some car. Golden eagles मतलब सुनहरे बाज के या चील के, नेस्ट मतलब घोंसले, कैन बी बिगर बड़े हो सकते हैं, देन सम कार्स कुछ कारों से। तो सुनहरे ईगल के जो घोंसले होते हैं वो कुछ कारों से भी बड़े भी हो सकते हैं। तो ये आपका चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट हो चुका है। इसको पढ़ना, जो भी प्रॉब्लम आती है हमसे पूछना। Thank you, keep practicing.